कहानी की शुरुआत में हम Syracuse नाम के एक मछुआरे को देखते हैं, जो हर रोज समुद्र तट पर मछलियां पकड़ने जाता था। ऐसे ही एक दिन जब वो मछलियां पकड़ रहा था, तभी वो देखता है कि उसके जाल में मछलियों के साथ एक लड़की फंस आई थी। Syracuse भागकर उस लड़की के पास मदद करने जाता है, पर तभी वो देखता है कि वो लड़की तो जिंदा थी, उसे कोई चोट नहीं आई थी, लेकिन वो काफी अजीब बर्ताव कर रही थी। Syracuse ने उसे हॉस्पिटल चलने को कहा, लेकिन उस लड़की ने उसे मना कर दिया। वो उससे पूछता है कि तुम्हारा नाम क्या है, लेकिन उस लड़की को भी अपना नाम याद नहीं था। Syracuse कहता है कि शायद तुम्हारी याददाश्त चली गई है। आगे वो उसे अपनी माँ के घर ले जाता है और उसे खाने के लिए कुछ सैंडविचेस देता है। फिर वो उसे कहता है कि तुम थोड़ी देर यहीं पर रुको, मुझे मेरी बेटी को देखने जाना है। इसके बाद वो अपनी बेटी Annie के पास जाता है, जो उसकी एक्स वाइफ मोरा के साथ रहती थी और आज Syracuse को उसे डायलिसिस के लिए ले जाना था। आगे जब Annie का डायलिसिस चल रहा था, तभी Syracuse Annie को मछुआरे की कहानी सुनाता है, जिसने समुद्र में से एक लड़की को पकड़ा था। Annie कहती है कि शायद वो कोई जलपरी हो सकती है, जिसके बारे में उसने स्कूल से सीखा था। वो बताती है कि कभी-कभी वो समुद्र के किनारे आ जाती हैं और जब तक समुद्र उन्हें वापस नहीं बुलाता तब तक वो वहीं रहती हैं। आगे डायलिसिस के बाद Syracuse Annie को उसकी माँ के पास वापस ले जाता है। यहाँ पर उसकी मॉम उसके लिए एक नई इलेक्ट्रॉनिक व्हीलचेयर लाई थी और Annie उस व्हीलचेयर को अपने पापा को दिखाने के लिए काफी एक्साइटेड थी। पर तभी वहाँ पर मोरा आकर Syracuse पर चिल्लाने लगती है, क्योंकि उसने अभी तक डॉक्टर से Annie की नई किडनी के बारे में बात नहीं की थी। फिर अगली सुबह Syracuse को नदी के किनारे वही लड़की कपड़े धोते हुए दिखाई देती है, जो किसी अजीब सी भाषा में गाना गा रही थी। वो लड़की Syracuse से पूछती है कि क्या मैं तुम्हारे साथ चल सकती हूँ, जिस पर Syracuse मान जाता है और उसे अपनी नाव में चढ़ने देता है। वो लड़की बताती है कि मेरा नाम ओनिडिन है, जिसका मतलब होता है पानी। आगे Syracuse अपनी नाव को समुद्र के बीचों बीच लॉबस्टर पकड़ने के लिए रोकता है, लेकिन उसकी टोकरी में कोई मछली नहीं फंसती। पर तभी ओनिडिन गाना गाना शुरू कर देती है, जिसे Syracuse ने कभी नहीं सुना था। पर तभी वो देखता है कि उसकी टोकरी अचानक भारी हो गई है और जब वो उसे बाहर निकालता है तो वो हैरान रह जाता है, क्योंकि जो टोकरी पहले खाली थी अचानक उसमें लॉबस्टर और कई तरह की मछलियां फंस गई थीं, जिसमें से वो लॉबस्टर को निकाल कर रख लेता है और बाकी को समुद्र में वापस फेंक देता है। आगे वो उन लॉबस्टर्स को बाजार में जाकर बेच देता है, जिससे कमाए पैसों में से वो ओनिडिन के लिए एक नई ड्रेस खरीदता है। जिसके बाद वो Annie को स्कूल से लेने चला जाता है। फिर घर आते हुए वो Annie को उसी मछुआरे और जलपरी की कहानी बताता है और कहता है कि वो जलपरी मछलियों के लिए गाना गाती है और वो मछुआरा उन मछलियों को पकड़ लेता है। अब ये सुनकर Annie को लग रहा था कि शायद उसके पापा हर रोज जलपरी का सपना देखते हैं। आगे अपनी बेटी को छोड़ने के बाद Syracuse अपने घर वापस चला जाता है, लेकिन उसे पता नहीं था कि उसकी बेटी चुपके से उसका पीछा कर रही थी। आगे घर पहुंचकर वो एनिडिन को कुछ कपड़े और खाना देता है और पूछता है कि तुम यहाँ पर कब तक रहोगी। तभी एनिडिन उसे कहती है कि मुझे तुम्हारे साथ रहना बहुत पसंद है, इसलिए मैं हमेशा यहीं रहना चाहती हूँ। वहीं Annie भी उन दोनों को साथ में देखकर हैरान थी और उसे पता चल गया था कि ये कोई कहानी नहीं बल्कि सच था। इसके बाद Annie एक लाइब्रेरी में जाती है और वहाँ पर मरमेड्स के ऊपर लिखी हुई किताबें मांगती है। इसी बीच Syracuse चर्च में जाता है और फादर के सामने कन्फेस करता है कि वो एक शराबी है, भले ही उसने पिछले दो साल से शराब को हाथ तक नहीं लगाया। साथ ही वो बताता है कि हाल ही में उसे एक सपना आया था जिसमें उसने अपनी एक्स वाइफ के नए पति एलेक्स को मरते हुए देखा।
जिसके बाद जब वो मोरा से मिला तो वो खुद भी शराब की एडिक्ट हो चुकी थी। अब ये सुनकर फादर उसे एक साइकोलॉजिस्ट से मिलने की सलाह देते हैं। फिर जाने से पहले Syracuse उन्हें कहता है कि अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो आप किसी को नहीं कहोगे। दरअसल जब मैं मछलियाँ पकड़ रहा था, उसी दौरान मेरे जाल में एक जलपरी भी फंस गई थी, जो अभी मेरे साथ ही रहती है और मैंने उसे बाकियों से छुपा कर रखा है। फादर कहते हैं कि अगर ये सच है तो तुम पहले उसे यहाँ पर लेकर आओ, तभी मैं तुम दोनों की कोई मदद कर पाऊँगा। इसी बीच हम एनी को देखते हैं जो कि जलपरी और उसकी दुनिया के बारे में रिसर्च कर रही थी। दूसरी तरफ़ ओनिडिन कॉटेज की सफ़ाई कर रही थी, जिसके बाद वो Syracuse की लाई हुई चीज़ों को देखने लगती है। इसी दौरान वो मछली पकड़ने वाले जाल को देखकर उससे आकर्षित हो जाती है और उसे अपने हाथ पर लपेटने लगती है। फिर अगले दिन एनी अपनी दादी के कॉटेज में जाती है और वहाँ पर वो ओनिडिन को तैरते हुए देखती है, जिसके बाद वो हिम्मत करके किनारे पर आती है और ओनिडिन से कहती है कि मुझे मछुआरे और जलपरी की कहानी के बारे में सब कुछ जानना है। साथ ही एनी उसे उसकी बीमारी के बारे में बताती है और उसे उसको ठीक करने के लिए कहती है। ओनिडिन कहती है कि मुझे कोई जादू नहीं आता। एनी उससे कई तरह के सवाल पूछती है, लेकिन यहाँ पर ओनिडिन को एनी बहुत पसंद आ जाती है। एनी उससे पूछती है कि पानी के नीचे क्या है, क्या वो जगह बेहतर है या बदतर। हम देखते हैं कि एनी ओनिडिन से वो सारी चीज़ें पूछ रही थी जो उसने जलपरियों वाली किताबों में पढ़ा था। एनी कहती है कि तुम लोग तब तक ऊपर रह सकते हो जब तक तुम किसी इंसान के साथ इंटीमेट नहीं हो जाते। फिर कुछ देर तक बातें करने के बाद एनी वहाँ से जाने लगती है और ओनिडिन से कहती है कि वो उससे मिलने वापस आएगी। दूसरी तरफ़ हम Syracuse को देखते हैं जो कि ओनिडिन के बारे में और जानने के लिए लाइब्रेरी आता है, लेकिन यहाँ पर उसे पता चलता है कि जलपरियों के ऊपर जितनी भी किताबें थी वो एनी पहले ही अपने साथ ले जा चुकी थी। इसी बीच एनी की मुलाकात अपने पड़ोस के बच्चों से होती है जो उसे कहते हैं कि क्या तुम अपनी व्हील चेयर से हमें खेलने दोगी। एनी भी उन्हें हाँ कर देती है और उन्हें अपनी व्हील चेयर से खेलने देती है, लेकिन इसी दौरान उस व्हील चेयर की बैटरी खत्म हो जाती है, जिसके बाद वो बच्चे एनी को उस व्हील चेयर के साथ उसके घर पर छोड़ देते हैं। वहीं एनी की मुलाकात एलेक्स से होती है जो उसकी बैटरी को रिचार्ज करता है और उसे जलपरियों की कहानी सुनाने लगता है। एलेक्स कहता है कि वो जलपरियां ही थी जिन्होंने हमारे देश स्कॉटलैंड को बनाया था। उधर Syracuse और ओनिडिन समुद्र के बीच मछलियां पकड़ने जा रहे थे, लेकिन तभी वहां पर गश्त लगाती हुई पुलिस की एक नाव आ जाती है, जिसको देखकर Syracuse ओनिडिन को छुपा देता है। वहीं ओनिडिन अपने पैरों से नाव चलाने लगती है और कहती है कि मैं तुमसे बेहतर नाव तो अपने पैरों से चला लेती हूँ, जिसके बाद वो गाना गाना शुरू कर देती है। वहीं Syracuse जब अपना जाल ऊपर खींचता है तो वो पाता है कि उसमें काफी सारी मछलियां फंस चुकी थीं, लेकिन इसी दौरान वो उस पुलिस वाली नाव को वापस लौटते हुए देखता है, जिसके बाद वो Syracuse की नाव पर आते हैं और देखने लगते हैं कि कहीं Syracuse सैल्मन मछली को तो नहीं पकड़ रहा, क्योंकि उस मछली को पकड़ना यहाँ पर अपराध माना जाता था। Syracuse उन्हें कहता है कि वो कोई इलीगल काम नहीं कर रहा और पुलिस वालों को भी वहाँ पर कुछ नहीं मिलता, जिसके बाद वो वहाँ से चले जाते हैं। वहीं Syracuse ने ओनिडिन को बेसमेंट में छुपा रखा था, जिसके बाद वो उसे बेसमेंट से बाहर निकालता है और कहता है कि तुम्हें किसी ने नहीं देखा। इसके बाद वो दोनों बंदरगाह पर वापस आते हैं, जहाँ पर ओनिडिन कहती है कि मैंने तुम्हें इतनी मछलियां दी तो बदले में मुझे भी कोई गिफ्ट चाहिए और वो गिफ्ट मैं खुद चुनूंगी। आगे वो दोनों वहां से जा ही रहे थे कि तभी रास्ते में उन्हें एनी मिलती है, जिसके बाद वो एनी को भी अपने साथ लेकर एक दुकान पर आ जाते हैं, जहाँ पर एनी ओनिडिन की एक अच्छी सी ड्रेस चुनने में मदद करती है। वहीं दुकान के बाहर सभी लोग ओनिडिन को ही घूर रहे थे क्योंकि उन्होंने इतनी सुंदर लड़की आज तक कभी नहीं देखी थी। आगे वो तीनों Syracuse के घर पर आते हैं, जहाँ पर ओनिडिन एनी से पूछती है कि क्या मैं तुम्हें तैरना सिखा सकती हूँ, जिस पर एनी भी उसे हाँ कर देती है। आगे जब ओनिडिन एनी के साथ स्विमिंग कर रही थी तभी उसे पानी में कुछ दिखाई देता है। ओनिडिन जब उसे बाहर निकालती है तो एनी उसे कहती है कि पौराणिक कथाओं के अनुसार अगर तुम इस बंडल को मिट्टी में दबा देती हो तो तुम सात सालों तक जमीन पर रह पाओगी। अब ओनिडिन इसके लिए मान जाती है और वो दोनों जाकर उसे मिट्टी में दबा देते हैं। इसके बाद जब वो बोट पर थे तभी एनी ओनिडिन से पूछती है कि तुम्हारे पिता कहाँ पर हैं, पर ओनिडिन उसे कोई जवाब नहीं देती। इसी दौरान वो देखते हैं कि वहाँ पर एक लोकल कंपटीशन चल रहा था और बहुत सारे लोग उसे देखने के लिए आए हुए थे। तभी एनी पूछती है कि क्या तुम्हारे पास सच में जादुई शक्तियां हैं, लेकिन जब ओनिडिन उसे कोई जवाब नहीं देती तब एनी जानबूझकर पानी में गिर जाती है। तभी ओनिडिन भी उसे बचाने के लिए पानी में कूद जाती है और उसे सतह तक खींच लाती है। आगे जब Syracuse एनी को घर छोड़ने जाता है तो अपनी बेटी की ऐसी हालत देखकर मोरा Syracuse पर भड़क जाती है। Syracuse कहता है कि इसकी व्हील चेयर के ब्रेक ठीक से काम नहीं कर रहे थे। आगे जब Syracuse घर वापस आता है तो ओनिडिन उससे पूछती है कि तुम्हारी पत्नी को तुमसे क्या प्रॉब्लम है। Syracuse कहता है कि मैं तो बस वहाँ पर अपनी बेटी के लिए जाता हूँ और मुझे मोरा से कोई मतलब नहीं। अब यहाँ पर ओनिडिन और Syracuse काफी करीब आ जाते हैं और इंटीमेट हो जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि जब Syracuse चर्च से बाहर निकलता है तभी उसके पास एक अनजान आदमी आता है और ओनिडिन के बारे में पूछने लगता है, लेकिन Syracuse उसे इग्नोर कर देता है और वहां से चला जाता है। जिसके बाद वो हमेशा की तरह एनी को डायलिसिस पे ले जाता है, लेकिन जब वो वहां से वापस घर आता है तो वो देखता है कि घर पर कोई नहीं था। आगे Syracuse ओनिडिन को ढूंढने निकल जाता है और काफी ढूंढने के बाद वो उसे एक जगह पर मिल जाती है। फिर ओनिडिन उसे बताती है कि उसका पति उसे ढूंढ रहा है, लेकिन वो उसे और एनी को छोड़कर यहाँ से नहीं जाना चाहती। तभी Syracuse कहता है कि मैं विश करता हूँ कि तुम हमेशा यहीं पर रहो। इसके बाद हम मोरा और एलेक्स को देखते हैं जो कि नशे में गाड़ी चला रहे थे और उनके साथ एनी भी थी। उधर दूसरी तरफ ओनिडिन का पति बहुत तेजी से गाड़ी चलाकर ला रहा था, जिसकी वजह से मोरा की कार का एक्सीडेंट हो जाता है और एलेक्स की वहीं पर मौत हो जाती है। फिर जब Syracuse और ओनिडिन को इसका पता चलता है तो वो भागते हुए हॉस्पिटल पहुंचते हैं। आगे डॉक्टर Syracuse को बताता है कि एलेक्स की किडनी तुम्हारी बेटी से मैच हो गई है और क्योंकि वो एक डोनर भी था तो हम उसकी किडनी एनी को लगा सकते हैं। दूसरी तरफ ओनिडिन का हस्बैंड उसे ढूंढ लेता है और उसे कहता है कि चलो यहाँ से चलते हैं, लेकिन ओनिडिन उसे जाने के लिए मना कर देती है। उधर एलेक्स की मौत के बाद मोरा Syracuse से कहती है कि अब मैं एनी को अपने पास में नहीं रख सकती।
जिसके बाद वो अपनी बेटी की सारी ज़िम्मेदारी Syracuse को दे देती है। लेकिन साथ ही वो एक कंडीशन रखती है कि उसे ओनिडिन को छोड़ना पड़ेगा, पर Syracuse के लिए ये करना आसान नहीं था। इसके बाद मोरा Syracuse को अपने साथ ड्रिंक करने के लिए कहती है, क्योंकि उसने भी कई सालों से ड्रिंक नहीं करी थी। वहीं Syracuse कुछ ज़्यादा ही ड्रिंक कर लेता है और ओनिडिन के पास आकर कहता है कि तुम जहाँ से आई हो वहाँ पर वापस चली जाओ। लेकिन जब ओनिडिन उसे मना कर देती है तो Syracuse उसके साथ ज़बरदस्ती करने लगता है और उसे उसी आइलैंड पर ले जाता है जहाँ पर वो उसे मिली थी। हम देखते हैं कि Syracuse के लिए ये करना बहुत ही मुश्किल था, लेकिन उसे फिर भी ये सब करना पड़ रहा था, जिसके बाद वो उसे वहीं छोड़कर वापस अपने घर आ जाता है। फिर वो एनी के पास जाता है और उसे अपने घर पर ले आता है। अगली सुबह जब एनी टीवी देख रही थी तो उसमें वही गाना आ रहा था जो गाना ओनिडिन गाया करती थी। अब ये गाना जब Syracuse सुनता है तो उसे पता चलता है कि ओनिडिन कोई जलपरी नहीं थी, बल्कि एक इंसान ही थी, जिसके बाद वो तुरंत ओनिडिन को ढूँढने के लिए उसी आइलैंड पर पहुँच जाता है जहाँ पर वो उसे छोड़कर गया था। फिर वो उससे पूछता है कि तुम मुझे सच सच बताओ, तुम कौन हो और यहाँ पर कैसे आई? ओनिडिन कहती है कि मैं रोमानिया में थी और एक ड्रग कार्टल मेरी मदद से ड्रग सप्लाई करता था। फिर एक दिन जब वो पानी के रास्ते से ड्रग्स लेकर जा रहे थे, तभी वहाँ पर पुलिस आ गई। वहीं मेरे पति ने मुझे पानी में फेंक दिया और कहा कि मैं तुम्हें बचा लूँगा, लेकिन वो मुझे बचाने नहीं आया। मैं उस पानी में डूब गई और बहते हुए तुम्हारे जाल में फंस गई। अभी सुनकर Syracuse को बहुत बुरा लगता है, जिसके बाद वो ओनिडिन को लेकर वापस अपने घर आ जाता है। लेकिन वहाँ पर ओनिडिन का हस्बैंड पहले से ही मौजूद था और उसके साथ एक और आदमी भी था। तभी वो उन दोनों को पकड़ लेते हैं और वो आदमी ओनिडिन से कहता है कि मुझे मेरे ड्रग्स वापस चाहिए। तभी हम फ्लैशबैक में देखते हैं कि जो बंडल एनी और ओनिडिन को पानी के अंदर मिला था, वो कुछ और नहीं बल्कि ड्रग्स थे, जिनको उन्होंने ज़मीन में दफना दिया था। अब ओनिडिन उन्हें वो जगह बता देती है, लेकिन जब वो लोग वहाँ पर देखने जाते हैं तो उन्हें वहाँ पर कुछ नहीं मिलता, क्योंकि एनी ने वो ड्रग्स निकालकर कहीं और छुपा दिए थे, क्योंकि उसे लग रहा था कि जब तक ये छुपा रहेगा ओनिडिन कहीं नहीं जा पाएगी। आगे जब वो लोग एनी को धमकाने लगते हैं तो एनी उन्हें उन ड्रग्स की लोकेशन बता देती है। आगे जब वो लोग उन ड्रग्स को लेने के लिए वहाँ पर पहुँचते हैं, तभी मौका देखकर ओनिडिन अपने हस्बैंड को पानी में गिरा देती है और क्योंकि उसके हस्बैंड को तैरना नहीं आता था तो वो पानी में डूबकर मारा जाता है। लेकिन इसी दौरान वहाँ पर पुलिस आ जाती है और ओनिडिन को गिरफ़्तार कर लेती है, क्योंकि वो यहाँ की सिटीजन नहीं थी। आगे जब वो उसे उसके देश वापस भेजने वाले थे, तभी Syracuse को एक आइडिया आता है और वो ओनिडिन से शादी कर लेता है, जिससे ओनिडिन भी अब यहाँ की सिटीजन बन जाती है। इसके बाद Syracuse, ओनिडिन और एनी साथ में खुशी खुशी रहने लगते हैं और दोस्तों इसी के साथ ही ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है।